हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे sadharan byaj पर आधारित एक प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न है कि पंद्रह हज़ार रुपये का बारह प्रतिशत प्रति वर्ष की ब्याज दर से चार माह का sadharan byaj कितना होगा। तो सबसे पहले हम ये लिख लेते हैं कि हमारा यहाँ पे मूलधन क्या है। मूलधन है हमारा यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये और हमारा ब्याज दर जो है यहाँ पे बारह प्रतिशत प्रतिवर्ष और समय है हमारा चार माह। आपको ये ध्यान देना है कि यहाँ पे जो हमारा समय है वो माह में दिया हुआ है, महीनों में दिया हुआ है, जबकि जो हमारा ब्याज दर है वो प्रतिवर्ष है। मतलब ब्याज एक वर्ष पर लगता है बारह प्रतिशत। जो आपका मूलधन है वो हर साल कितना बढ़ जाएगा, बारह प्रतिशत। लेकिन यहाँ पे आपका समय जो है वो माह में दिया हुआ है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि पहले हम अपने समय को जो महीनों में है इसे भी वर्ष में बनाएंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, देखिए एक साल में बारह महीने होते हैं, बारह माह या बारह महीने होते हैं, ठीक है। तो अगर हमें साल से महीने बनाने होते हैं तो हम क्या करते हैं, बारह से गुणा कर देते हैं, और अगर हमें महीनों से साल बनाना होता है तो हम बारह से भाग कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या है, माह में है, महीनों से हमें साल बनाना है तो हम बारह से भाग कर देंगे, चार बटे बारह। तो ये अब किस में हो गया, साल में हो गया, वर्ष में हो गया, ठीक है ना। इसे आप काट भी सकते हैं या फिर सवाल में ये आगे चल के अपने आप कट जाता है, ठीक है। तो इसे हम ऐसे ही रहने देते हैं। अब देखिए आगे जो हमारा sadharan byaj निकालने का सूत्र है वो क्या है, sadharan byaj बराबर मूलधन मूलधन गुणे ब्याज दर गुणे समय बटे सौ। हमारा sadharan byaj ka sutra है मूलधन गुणे ब्याज दर गुणे समय बटे सौ। अब इनकी जगह पे मूलधन, ब्याज दर और समय की जगह पे अपने मान रख देंगे। तो मूलधन कितना है हमारा पंद्रह हजार, ब्याज दर कितना है बारह प्रतिवर्ष में है, तो समय कितना है हमारा चार माह। लेकिन क्योंकि जो हमारा ब्याज दर है वो प्रतिवर्ष में है तो हमारा जो समय है वो भी वर्ष में होना चाहिए, साल में होना चाहिए। तो इसीलिए हमने इसे बारह से भाग कर दिया, तो चार बटे बारह बटे चार बटे बारह बटे सौ। इसे हम हल कर देंगे तो हमारा sadharan byaj निकल आएगा। तो देखिए सबसे पहले तो हम ऊपर का हल कर सकते हैं, बारह से बारह कट गया, ठीक है। अब इसके बाद देखिए दो जीरो से दो जीरो कट गए, तो हमारे पास क्या क्या बच गया है, हमारे पास ऊपर बच गया है यहाँ पे डेढ़ सौ गुणे बारह तो कट गया है और यहाँ पे चार बच गया है तो चार, और बटे में नीचे क्या बचा हुआ है एक, तो लिखने की ज़रूरत नहीं है, वैसे लिख लेते हैं। और डेढ़ सौ में अगर हम चार का गुणा करेंगे तो डेढ़ सौ दूनी तीन सौ, तीन सौ दूनी छः सौ, छः सौ बटे एक मतलब छः सौ ही हुआ, तो छः सौ रुपये। ठीक है, तो हमारा साधारण ब्याज कितना निकला, छः सौ रुपये। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि आपको आगे भी ऐसी वीडियो मिलती रहे। Thank you.